हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? Welcome back to my channel. तो मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ मशरूम के गर्मा गर्म पकोड़े, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होते हैं। तो चलिए बनाते हैं मशरूम के गर्मा गर्म पकोड़े। तो सबसे पहले हमने मशरूम को बढ़िया से पानी से धोकर निकाल लिया है। ज़्यादा देर तक आप मशरूम को पानी में ना रखें, इससे मशरूम ख़राब हो सकते हैं। तो हमने पानी से निकाल लिया है। तो इसके लिए मैंने आधी कटोरी बेसन लिया है, चार चम्मच मैदा लिया है, तीन चम्मच मैंने अरारोट लिया है। अब हमने एक कटोरी में बेसन को ये देखिए डाल दिया है। अब हम डालेंगे मैदा, इसके बाद अरारोट। अब हम इसको बढ़िया से मिक्स करेंगे। ये देखिए चम्मच से हम इसको मिक्स कर लेंगे। अरारोट मैदा डालने से पकोड़े हमारे क्रिस्पी और मुलायम बनेंगे। अब हम इसमें डाल देते हैं स्वाद अनुसार नमक। एक चम्मच डाल देंगे हम लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच डाल देंगे हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच हम डाल देंगे इसमें काली मिर्च का पाउडर। इसको डालने से गाइस पकोड़े हमारे थोड़े करारे बनेंगे। अब हम इसको मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसमें धीरे धीरे पानी डालते हैं। धीरे धीरे ऐसे पानी डालकर अब हम इसका एक घोल बनाएँगे। ऐसे ही धीरे धीरे पानी डालकर हम इसका एक घोल बनाएँगे। अब हम इसमें डाल देंगे आधी चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। इसको भी हम बढ़िया से मिक्स करेंगे। तीन चार मिनट हम इसको ऐसे ही फेंट देंगे। ये बेसन काफ़ी मुलायम हो जाता है। अब हम इसको दस मिनट के लिए ढककर रख देंगे। ये देखिए दस मिनट के बाद हमारा बेसन का घोल बनकर तैयार है। इधर हमने तेल को गरम कर लिया है गैस के ऊपर। ये देखिए तेल हमारा गरम हो गया है गाइस। अब हम इसमें डालेंगे मशरूम। हमने मशरूम डालकर डीप फ्राई करना है।
हमने एक एक करके मशरूम डाल दिया है। अब हम तेल में एक एक करके डीप फ्राई करेंगे ऐसे। ये देखिए, अब हम एक एक करके ऐसे ही मशरूम को डाल देंगे। ये देखिए गाइस, हमारे गर्मा गर्म पकौड़े बनकर तैयार हैं मशरूम के। अब हम इनको निकाल लेते हैं। ये देखने में ही बहुत ही स्वादिष्ट लग रहे हैं। ये बहुत ही क्रिस्पी बने हुए हैं। अब हम एक बर्तन में इनको निकाल कर रख देते हैं। ये जो गाइस बड़े मशरूम थे साइज़ में, हमने उनको बीच में से दो टुकड़े कर लिए हैं ऐसे। अब हम इनको भी डीप फ्राई करेंगे। ये देखिए गाइस, हमारे पकौड़े बनकर तैयार हैं। अब हम इनको भी निकाल लेते हैं। थोड़ा सा अरारोट या मैदा डालने से पकौड़े हमारे बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं। आप ज़रूर ट्राई कीजिए और मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिए कि आपको ये पकौड़े की रेसिपी कैसी लगी। ये देखिए हमारे मशरूम के पकौड़े बनकर तैयार हैं गाइस। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगे तो घर में ज़रूर ट्राई कीजिए। आप इसको सॉस के साथ या हरी चटनी के साथ खा सकते हैं। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होते हैं। तो गाइस, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। फिर मिलेंगे हम एक नई रेसिपी के साथ।